हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 18 अगस्त और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 18 अगस्त 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। आज की वीडियो ना बहुत ज्यादा डिटेल में होने वाली है, बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा पॉइंट और रिवीजन पॉइंट के साथ होने वाली है, तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आने वाला है। पूरी वीडियो आप एंड तक देखिएगा। चूंकि अब ऑफर खत्म हो चुके हैं तो प्रमोशन नहीं है, आज आप लोग पूरा अच्छे से वीडियो देखिए। चलिए शुरू करते हैं। हम लोग कल का क्विकली रिवीजन करते हैं पहले। तो कल हम लोग बात कर रहे थे कि पीएम नरेंद्र मोदी जी ने अभी विश्वकर्मा योजना, लखपति दीदी योजना और गरीब शहरी आवास योजना, इन तीन योजनाओं की घोषणा की। कहां से? लाल किले के प्राचीर से स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने अभी स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर छिहत्तर वीरता पुरस्कारों की भी घोषणा की है। इसके अलावा सीएसआईआर और एनबीआरआई इन्होंने अभी हाल ही में नमोह 108 नाम से एक लोटस, एक कमल का फूल लॉन्च किया है, जो कि एक हाइब्रिड है। ठीक है, लगातार दो बार और कुल चार बार ICC player of the month का अवार्ड जीतने वाली पहली ओवरऑल खिलाड़ी बन गई हैं एस्ले गार्डनर। ये महिला खिलाड़ी हैं, ऑलराउंडर हैं ऑस्ट्रेलिया की। 18 अगस्त को भारत में पहली बार लॉन्ग रेंज रिवॉल्वर लॉन्च की जाएगी प्रबल नाम से। इसे बनाया कहाँ है? कानपुर की गन फैक्ट्री में बनाया गया है। और अभी राजस्थान राज्य सरकार ने अन्नपूर्णा खाद्य पैकेट योजना शुरू की हुई है। इसके अलावा 16 अगस्त को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की पांचवी पुण्यतिथि मनाई गई। एसबीआई रिसर्च के अनुसार दो तक भारत की प्रति व्यक्ति आय साढ़े सात गुना तक बढ़ जाएगी। सस्ती कीमत पर दवा उपलब्ध कराने के लिए पीएम मोदी ने देश भर में पच्चीस हजार जेनरिक मेडिसिन सेंटर खोलने की घोषणा की है। इंग्लैंड के तेज गेंदबाज स्टीवन फिन ने क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास की घोषणा कर दी है। तो ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया रिवीजन, वो भी एक मिनट में। ठीक है, अब बात करेंगे आज की करंट अफेयर की। इसकी लेकिन पीडीएफ वगैरह आप डाउनलोड कर लिया करो mjt ऐप से, फ्री में है बिल्कुल। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने, किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा देश का पहला solar mission Aditya L one launch launch किया जाएगा? तो देखो आदित्य एल वन जो है ये इसरो का मिशन है दोस्तों। इसरो का पहला सौर मिशन है, सौर मिशन है। सौर मिशन मतलब क्या? मतलब कि हम लोग सोलर मिशन कर रहे हैं, हम लोग सूर्य की तरफ अपना मिशन कर रहे हैं। पहली बार सूर्य के अन्वेषण के लिए या कहें सूर्य को स्टडी करने के लिए, सन को स्टडी करने के लिए पहली बार भेज रहे हैं। तो ये बन ठन करके, ये दुल्हन की तरह सज करके आ चुका है श्रीहरिकोटा में और बस लॉन्च करने की देरी है। लॉन्च कब होगा? सितंबर महीने के पहले वीक में, यानी कि बस 10 से 15 दिन बाद आपको ये भी न्यूज आएगी कि ये लॉन्च किया जाना है। काउंटडाउन शुरू हो चुका है। फिलहाल आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्पेस पोर्ट से इसे लॉन्च किया जाएगा, जहां से अभी चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया गया था। अभी उसके बारे में बात करेंगे।
सितंबर के फर्स्ट वीक में। देश का ये पहला Aditya L one solar mission होगा और ये सात उपकरण इसमें होगा। इस पर हालांकि एक वीडियो तो बनता है, आपको एक डिटेल वीडियो जरूर दूंगा मैं, ठीक है। इसमें चार सूर्य के फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर और सबसे बाहरी सतह कोरोना पर नजर रखेंगे। जिन जिन लोगों ने ज्योग्राफी की क्लास ले, ली होगी उनमें मैंने आपको सब कुछ बताया था कि ये कोरोना वगैरह क्या होता है। यहाँ पर हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करेंगे, इसरो के प्रमुख मिशन, जहां से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। आपके लिए जो भी कंटेंट लाया जाता है जबरदस्त लाया जाता है, बस आपको फोकस करना है। मैंने आपको बताया था ना कल, बस एक महीने मुझे दो, एक महीने आप यहाँ पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा करके रखो, जैसे वीडियो आए उसको देखते चलो। एक महीने में आपका जो लेवल है ना करंट अफेयर का और जीएस का, वो बहुत ही एडवांस बना दूंगा। देखो इसरो के कुछ प्रमुख मिशन है, उनको हम लोग देख लेते हैं। जैसे इसरो ने दोस्तों चंद्रमा के लिए तीन मिशन अभी तक लॉन्च कर दिए हैं। चंद्रयान वन एक बार ये लॉन्च किया था, चंद्रयान वन 2008 में लॉन्च किया गया था। फिर ये ऑर्बिटर टाइप का था, एक बॉक्स एक टुकड़ा गिराया था चंद्रमा पर, लेकिन ऑर्बिटर ही था। चंद्रयान टू हम लोगों ने 2019 में लॉन्च किया और चंद्रयान टू आप जानते हो 95 परसेंट तक ये सक्सेस रहा था, केवल पांच परसेंट हम लोग सिर्फ लैंड नहीं करा पाए, बाकी सब हो गया। इसके बाद चंद्रयान थ्री अभी हाल फिलहाल में लॉन्च हुआ है, इसके बारे में यहाँ जिक्र नहीं है लेकिन मैं बता दे रहा हूं आपको, चौदह जुलाई को लॉन्च हुआ है और बस चार से पांच दिन और उसके बाद हम लोग होंगे चंद्रमा की धरती पर, ठीक है। मतलब हम लोग नहीं, हम लोग के नाम रिकॉर्ड होगा, अपना तिरंगा होगा। इसके अलावा मार्स ऑर्बिटर मिशन हम लोग ने 2013 में इसे लॉन्च किया था, 2014 में अपना मार्स ऑर्बिटर पहुंचा था। सबसे पहले ही अटेम्प्ट में मार्स पर पहुंचने वाला पहला देश बना था भारत, ठीक है, और दुनिया का तीसरा देश। आदित्य एल वन जो है ये मिशन इसकी जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं ये सूर्य मिशन है, यानी सूर्य पर जाएगा। तो आप देख रहे हो चंद्रमा, मंगल ग्रह और सूर्य हो गया। गगनयान के तहत हम लोग अंतरिक्ष में जाएंगे, लेकिन अंतरिक्ष में अंतरिक्ष में पहली बार ना, अंतरिक्ष में पहली बार हम लोग व्यक्तियों को भेजेंगे, मानव को अंतरिक्ष में भेजेंगे और इसको लेकर के बहुत ज्यादा तेजी से तैयारी चल रही है। अगले साल तक ये मोस्ट प्रोबेबली लॉन्च हो जाएगा। एस्ट्रोसैट, एस्ट्रोसैट बेसिकली ये एक प्रकार की सैटेलाइट है, बहुत पुरानी सैटेलाइट है। कार्टोसैट, जैसे कार्टोसैट जो है ये भी मैपिंग के लिए है, मानचित्रण के लिए। देखो मानचित्रण के लिए भी, मैपिंग के लिए भी बहुत सारे चीजें यूज लॉन्च की जाती हैं। Geo synchronous satellite launch mission, ये तो जीएसएलवी का ही फुल फॉर्म लिख दिया गया है, जीएसएलवी। अपने पास आपको पता है तीन रॉकेट है, आज मैं नहीं बताऊंगा, अगले दिन किसी दिन बताऊंगा, ठीक है ना। मैंने आपको जैसे कि बताया है कि आप लगातार देखते रहो, कुछ कुछ सेगमेंट करके मैं पूरा का पूरा आपको कवर करा दूंगा। आज इसको बता रहे हैं, कल कुछ और बताएंगे, परसों कुछ और बताएंगे और इसरो के बारे में सारी जानकारी आपके पास हो जाएगी। I R N N S आपको अगर पता हो, भारत अपना खुद का जीपीएस लॉन्च करने जा रहा है, यानी भारत का खुद का नेविगेशन होगा, तो उसके लिए ये सैटेलाइट लॉन्च किया गया है, अपना खुद का नेविगेशन।
अमेजोनिया फर्स्ट, अगर आपको याद हो ब्राजील का पहला सैटेलाइट हम लोगों ने लॉन्च किया था, इसरो ने लॉन्च किया था अमेजोनिया प्रथम नाम से, ठीक है। इसके अलावा ये है शुक्रयान, बहुत इंपॉर्टेंट। शुक्रयान देखो अगर 2024 में ये लॉन्च करने की बात की जा रही है, लेकिन इसमें फ्रांस का अहम रोल होगा, फ्रांस से हमें कुछ मदद चाहिए। अगर फ्रांस मदद नहीं करता है तो फिर अगली बार ये सात साल बाद लॉन्च होगा। क्यों? क्योंकि दोबारा शुक्र जो है पृथ्वी के उतना करीब सात साल बाद ही आएगा। तो 2024 में लॉन्च हो गया तो ठीक, वरना 2031 का इंतजार करिए। पोलर सैटेलाइट लॉन्च भी करिए तो पीएसएलवी हो गया, पीएसएलवी, जीएसएलवी, एसएसएलवी, इन सब के बारे में आपको किसी और दिन बताऊंगा। इसरो के बारे में ऐसे वर्बली सुन लो। 15 अगस्त के दिन इसको उद्घाटन किया गया था, इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। अध्यक्ष इसके हैं वर्तमान में एस सोमनाथ जी और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। अगला, हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र खोला गया? तो देखिए ड्रोन परीक्षण केंद्र भारत का पहला जो है ये तमिलनाडु में खोला गया है। कहां पर? तमिलनाडु में खोला गया है। भारत का पहला ड्रोन टेस्टिंग सेंटर होगा ये। ड्रोन को टेस्ट करने के लिए यहाँ पर ये आ, समझ लो कि ये नई टेक्नोलॉजी होगी, ड्रोन की टेस्टिंग होगी, वहां पे मेंटेनेंस वगैरह भी होगा, ठीक है। 45 करोड़ की लागत से यहाँ पर श्री पे श्री पेरम्बदूर तमिलनाडु में स्थापित किया जाएगा। ये टिडको के द्वारा स्थापित किया जा रहा है। टिडको क्या? तमिलनाडु इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, ठीक है। चलो ये आ रहा है ड्रोन की बात। अगर मैं आपसे पूछूं कि पहला ड्रोन महोत्सव कहां किया गया था, पहला ड्रोन महोत्सव, तो आप क्या बताओगे साथियों? पहला ड्रोन महोत्सव कहां पर आयोजित किया गया था? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। कहां पर? ग्वालियर में। यहीं पर पहला पहला ड्रोन मेला भी कह सकते हो आप, ड्रोन मेला भी पहला यहीं पर किया गया था ग्वालियर मध्य प्रदेश में, ठीक है, याद रखना। यहाँ पर तमिलनाडु है, तमिलनाडु से आप स्टैटिक्स यहाँ पर देख सकते हो, मैं साइड हो जा रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले लो। इसके अलावा मैं आपको कुछ रिवीजन पॉइंट बताऊंगा, ठीक है। स्टैटिक तो आप रोजाना देखते रहते हो। रिवीजन पॉइंट्स की अगर मैं बात करूं, यहाँ पर राजधानी तो चेन्नई है। चेन्नई में ही दोस्तों अगर आपको याद हो अभी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी हुई, Asian Asian hockey champions trophy हुई, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि देखो जीता है भारत एशियन चैंपियंस ट्रॉफी को, और ये जब चेन्नई में आयोजित हुआ, इसी के लिए मैंने आपको बताया था कि एम के स्टालिन जो कि डीएमके पार्टी से हैं, डीएमके पार्टी से हैं एम के स्टालिन, इन्होंने कार्बन जीरो टर्फ लॉन्च किया था, टर्फ लॉन्च किया था। ये बेसिकली हॉकी का प्लेग्राउंड होता है, एक प्रकार से घास को कहते हैं। इसके अलावा इसी का मस्कट भी आपसे पूछा जा सकता है। मस्कट जो है ये बोम्मन को रखा गया है, बोम्मन जो था ये मस्कट था, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा अगर आपको याद हो तमिलनाडु जो है नीति आयोग के एक्सपोर्ट इंडेक्स में, एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स यानी निर्यात तैयारी सूचकांक में टॉप पर रहा था, तैयारी सूचकांक में ये टॉप पर रहा था, ठीक है, टॉप पर रहा था, ये बात ध्यान रखना। इसके अलावा अभी आथूर पान के पत्तों को जीआई टैग दिया गया था, आथूर पान के पत्ते जो हैं इनको जीआई टैग दिया गया था। और तो और, और तो और अगर आपको याद हो यहीं पर आदि पेरुक्कू भी मनाया गया, आदि पेरुक्कू, आदि पेरुक्कू उत्सव, ठीक है, और बाकी पोंगल वगैरह तो मनाया ही जाता है, ठीक है। और यहाँ यहीं पर तो पोंगल के अवसर पर होता है जल्लीकट्टू। जल्लीकट्टू जो होता है वो वो बैल दौड़ प्रतियोगिता है, ठीक है, उससे लड़ते हैं। और जल्लीकट्टू कब होता है? पोंगल के अवसर पर होता है। एक चीज और मैं आपको बता दूं, ये भरतनाट्यम, करगट्टम, ओलियट्टम याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। भरतनाट्यम को सबसे पुराना ये लोक नृत्य है। हाल ही में किस राज्य ने ओणम उत्सव के लिए मुफ्त किट प्रदान किया? तो देखो ओणम, ओणम कहाँ मनाया जाता है? ओणम केरल में मनाया जाता है। तो केरल में अभी हाल ही में ओणम के लिए, ओणम उत्सव जो मन आने वाला है उसके लिए मुफ्त में ओणम किट प्रदान की गई है। यहाँ पर देख पाएंगे आप इमेज वगैरह के थ्रू, या ऐसे ही ओणम किट दी जाएगी। ओणम बेसिकली एक प्रकार का इन लोग का फसल उत्सव होता है। तो जब फसल अच्छी होती है तो ये लोग उसके सेलिब्रेशन के रूप में मनाते हैं। लेकिन बहुत सारे गरीब परिवार हैं भाई जिनके पास खेती नहीं है तो फसल क्या होगी, तो ऐसे गरीब परिवारों के लिए भी ओणम अच्छा जा सके, इस वजह से केरल सरकार ने देखिए यहाँ पर क्या किया है कि छह लाख से ज्यादा ऐसे परिवारजनों को ओणम किट मुफ्त में दिया हुआ है। इस ओणम किट में उनसे उनसे रिलेटेड जो भी वस्तुएं होंगी, जो जो चीजें पकवान वगैरह बनते हैं, वो सारी चीजें उसमें दी जाएंगी, राशन की दुकानों के माध्यम से उन्हें पहुंचाया जाएगा। तो ये मलयालम का नववर्ष होता है, नववर्ष का प्रतीक होता है। ये लाइन आपसे पूछी जा सकती है सीजीएल वगैरह में, तो आजकल ऐसे ही पूछा जा रहा है कि बताइए ओणम उत्सव किस लिए, किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है, तो आप बताएंगे मलयालम नववर्ष के रूप में मनाया जाता है। केरल के बारे में आप यहाँ पर देख लो, केरल आपको यहाँ पर मिल जाएगा सबसे नीचे, ठीक है। पिनराई विजयन सीपीआईएम पार्टी से यहाँ के सीएम हैं। केरल के बारे में स्टैटिक तो आप देख ही रहे हो, मैं आपको कुछ चीजें बताता हूँ, कुछ पॉइंट्स बताता हूँ। जैसे जैसे देखो केरल जो है ना, ये मैंने आपको बताया था कि पूरी तरीके से डिजिटल वाला पहला ग्राम पंचायत बना था पोलमपारा, पोलमपारा, पोलमपारा ग्राम पंचायत जो है ये पहला पूर्णतः डिजिटलीकृत ग्राम पंचायत है। इसके अलावा खुद की इंटरनेट सेवा मैंने आपको बताया था, खुद की इंटरनेट सर्विस इसने शुरू की है। इसके अलावा अगर आपको याद हो अभी केरल का नाम बदल करके केरलम करने के लिए, केरलम करने के लिए विधानसभा में इन्होंने विधेयक पारित किया। मालाबार नदी महोत्सव मनाया गया था, मालाबार नदी महोत्सव मनाया गया था, ठीक है ना। नेहरू ट्रॉफी अभी आयोजित की गई थी, नेहरू नौका ट्रॉफी। इसके अलावा इसने इसने अगर आपको याद हो अटल इनक्यूबेशन, अटल इनक्यूबेशन नाम से एक मत्स्य पालन के लिए, मत्स्य पालन के लिए पहला अटल इंक्यूबेशन सेंटर स्थापित करने वाला राज्य कौन सा है? केरल है, ठीक है। और भी बहुत सारे केरल से न्यूज हैं, जैसे कि वन स्कूल वन आईएएस योजना, ठीक है, और भी बहुत सारी चीजें हैं। कोची में पहला वाटर मेट्रो चलाया गया। अब देखो लोग कंफ्यूज होते हैं, उस दिन मैंने आपको बताया था कोची में पहला वाटर मेट्रो, तो एक स्टूडेंट पूछ रहे थे कि मैंने तो कोलकाता सुना था, तो कोलकाता जो है दोस्त वो अंडर वाटर मेट्रो है, पानी के अंदर मेट्रो। यहाँ पर ये कोच्चि में वाटर मेट्रो चलाई गई है, मतलब कि पानी पर चलने वाली मेट्रो होगी वो, वो दूसरे टाइप की होगी, ठीक है ना। तो ये वाटर मेट्रो और अंडर वाटर मेट्रो वो बताएंगे। वाटर टैक्सी पूछा जाए तो आप मुंबई बताएंगे, ठीक है ना। चलो आगे, देश का पहला ऐसा राज्य कौन सा है जहां के सरकारी अस्पताल में फ्री आईवीएफ ट्रीटमेंट किया जाएगा? तो दोस्तों गोवा बन गया है देश का पहला ऐसा राज्य जहां पर सरकारी अस्पतालों में फ्री में आईवीएफ ट्रीटमेंट किए जाएंगे। गोवा दो जिलों वाला एक राज्य है, सबसे छोटा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से, और वहां पर ये चीजें ली गई है कि आईवीएफ यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जो आप सुने होंगे फिल्मों वगैरह में भी बताया जाता है, इसके बारे में अवेयरनेस फैलाई जाती है कि जो बांझपन के शिकार होते हैं, जिनके बच्चे वगैरह नहीं होते रहते हैं, तो वो आईवीएफ की मदद से, इन इन विट्रो फर्टिलाइजेशन की मदद से क्या होता है कि वो अपने बच्चे का सुख प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें देखिए ये पहला राज्य बन गया है, कौन? गोवा बन गया है, फ्री में ये आईवीएफ ट्रीटमेंट करने वाला। ठीक है, रिपोर्ट के अनुसार बताया जाता है कि हर साल देश भर में ढाई लाख से तीन लाख आईवीएफ उपचार हो रहे हैं। तो ऐसे में गोवा सरकार ने फ्री कर दिया है अपने मेडिकल कॉलेजेस में। अब यहाँ गोवा आया है तो गोवा के बारे में हम लोग पहले बात कर लेते हैं। तो गोवा देखेंगे आप, ये रहा सबसे छोटा राज्य है ना, सबसे छोटा राज्य है, दो ही जिले हैं इसके, 40 विधानसभा में सीटें हैं, लोकसभा में दो और राज्यसभा में एक सीट यहां से जाती है। प्रमोद सावंत बीजेपी पार्टी से सीएम है, गवर्नर है पीएस श्रीधरन पिल्लई। अच्छा, अपना बॉर्डर किससे किससे लगाएगा ये? महाराष्ट्र से और कर्नाटक से। यहाँ पर राजधानी इसकी पणजी है। देखो गोवा के बारे में डिटेल जान लो क्योंकि अक्सर ये जल्दी चर्चे में नहीं आता है। ठीक है, केरल हुआ, तमिलनाडु हुआ, ये सब तो लगातार चर्चे में आते रहते हैं, कभी और बता ही देंगे। यहाँ पर अंसी नेशनल पार्क है और भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य, ये दोनों याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा द डेलो, दिवाली नाच, घोड़े मोदनी, ये प्रमुख यहाँ के लोक नृत्य हैं जो अक्सर पूछे जाते हैं। ठीक है, और यहाँ पर अगर बोले तो अरम्बोल स्वीट वाटर लेक है। अच्छा, गोवा से अगर आपको पता हो, गोवा अभी जो निर्यात तैयारी सूचकांक मैंने आपको पीछे बताया ना, उसमें बड़े राज्यों में तो तमिलनाडु शीर्ष पर है, लेकिन छोटे राज्यों में, छोटे राज्यों में, छोटे राज्यों के शासित प्रदेशों की अलग लिस्ट होती है, तो छोटे राज्यों में गोवा टॉप पर है। गोवा टॉप पर है किसमें? निर्यात तैयारी सूचकांक में, एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में। गोवा बेबिंका और गोवा मनकुराड आम, गोवा बोबिंका और गोवा मनकुराड आम को जीआई टैग दिया गया था। और तो और गोवा में ही तो अभी सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल होने वाला है, सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल होगा यहीं पर। छत्तीसवां हुआ था कहां पर? गुजरात में। सैंतीसवां होगा गोवा में राष्ट्रीय खेल। इसका मस्कट भी आपसे पूछा जाएगा, तो मस्कट बताइएगा मोगा, क्या बताइएगा? मोगा बताइएगा, मस्कट होता है। ठीक है ना, राइटिंग पर मत जाओ, जल्दबाजी में लिखा जा रहा है, आप सुनते चलो, नोट डाउन भी अपना कर लेना, ठीक है ना। तो मोगा है उसका मस्कट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस देश में लैन तूफान ने दस्तक दी? तो देखो लैन तूफान या कहें टाइफून लैन, टाइफून लैन आया है भी जापान में। जापान आप जानते हो एशिया का ही एक देश है, तो वहां पर ये टाइफून आया हुआ है, यानी कि तूफान आया हुआ है। वहां पर अक्सर तूफान वगैरह आते रहते हैं, उनकी भौगोलिक स्थिति ही ऐसी है जापान वगैरह की। जापान हुआ, फिलीपींस हुआ, इन सब की ऐसी स्थिति है, भौगोलिक स्थिति, जिस वजह से यहाँ पर टाइफून वगैरह आते रहते हैं। जैसे अपने यहाँ चक्रवाती तूफान आते हैं तो वहां पर तूफान को टाइफून बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर टाइफून लैन आया हुआ है। अभी स्पीड 140 किलोमीटर प्रति घंटे है, यानी कि ये द्वितीय श्रेणी का है, सेकंड श्रेणी का है अभी। ठीक है, घटता भी है, बढ़ता भी है। तूफान जो है इसने बड़े पैमाने पर नुकसान भी फैला दिया है, इसलिए ये न्यूज में आया है, इसीलिए मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ। यहाँ पर फिलहाल जापान आया है, तो जापान के बारे में बात करेंगे। आप देखोगे ये एशिया का मैप है, एशिया में आपको दिख जाएगा यहाँ पर अपना प्यारा भारत। यहाँ से आपको पार करना है इधर चाइना, ये बड़ा सा देश है चाइना। इसके बाद यहाँ पर कोरिया पड़ता है, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया। उसके बाद ये जो देश पड़ता है ये है जापान आपका, ठीक है ना। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को कौन अलग करता है? थर्टी एट्थ डिग्री पैरेलल लाइन जो होती है ये अलग करती है, ठीक है। और देखो ये कर्क रेखा है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये बीचों बीच से भारत के निकल रही है, ठीक है। आठ राज्य भारत के आते हैं इसके तहत। फिलहाल यहाँ पर हम लोग जापान की बात करें, अगर जापान कुछ यहाँ पर है, ठीक है। जापान के अगर आपको पता हो हिरोशिमा में जी सेवन का अभी समिट हुआ था, तो जापान के जी सेवन समिट कहां पर हुआ था? हिरोशिमा में, इस बात को याद रखिएगा, हिरोशिमा में, ठीक है। पीएम मोदी जी भी गए थे, क्यों? क्या भारत मेंबर है? नहीं, भारत मेंबर नहीं है, लेकिन एज ए गेस्ट इनवाइट किया था जापान ने भारत को, ठीक है। तो इसीलिए पीएम मोदी जी वहां पर गए थे। बाकी जी ट्वेंटी की मीटिंग तो हम ही लोग कर रहे हैं। वैसे जापान आपको बता दें ये क्वाड का भी मेंबर है, क्वाड का मेंबर है तो मतलब मालाबार अभी जो हो रहा है, जो इक्कीस अगस्त तक चलेगा, उसमें भी हिस्सा ले रहा होगा, बिल्कुल ले रहा है। मालाबार नदी, सॉरी मालाबार जो सैन्य अभ्यास है, नदी महोत्सव तो केरल में हुआ, मालाबार सैन्य अभ्यास में क्वाड कंट्रीज के बीच में होता है, ऑस्ट्रेलिया, यूएस, भारत और जापान, तो वो उसमें भी ये हिस्सा ले रहा है। क्लियर है। राजधानी इसकी क्या होती है? टोक्यो, जहां ओलंपिक हुआ था, जहां हम लोगों ने सात मेडल निकाले, एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज मेडल। और जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं फूमियो किशिदा, यहाँ की मुद्रा होती है येन। अगला, हाल ही में किसे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के जॉर्ज लेडली पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों राज चेट्टी को, जो कि भारतीय मूल के अमेरिकी हैं, इनको अभी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के जॉर्ज लेडली पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये रहे चेट्टी साहब, और ये इकोनॉमिस्ट हैं, भारतीय मूल के हैं, अमेरिकी हैं, प्रोफेसर चेट्टी। तो ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में अर्थशास्त्र के इकोनॉमिक के प्रोसेस, प्रोफेसर हैं। इन्होंने कोविड के टाइम पर भी बहुत सारी नीतियां बताई थी, बहुत सारे अपने सजेशंस दिए थे सुधार के लिए, जो काफी इफेक्टिव रहे थे। फिलहाल इनको अभी दिया गया है जॉर्ज लेडली पुरस्कार, इसलिए चर्चे में है तो आप इनको याद रखेंगे। अगला, अच्छा एक और चीज, mjt ऐप इंस्टॉल करो। देखो ऑफर तो एंड हो चुका है, कल बहुत सारे लोगों ने किया, इस वजह से मैं कल मंथली वाली वीडियो भी नहीं बना पाया। मंथली वीडियो जो है वो लेट हो रहा है आज, लेकिन आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आज अठारह तारीख है, आज आ जाएगी वीडियो। यहाँ पर मैं जो बात करना चाहता हूँ वो बहुत ज़्यादा जरूरी है। सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से धन्यवाद। इतने लोगों ने, इतने सारे लोगों ने भरोसा जताया है हमारे ऊपर कि जितना मुझे मतलब विश्वास भी नहीं था, जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उसका पाँच से सात गुना ज़्यादा लोगों ने रजिस्टर किया, और जो कि मतलब मेरा समझ लो कि एक प्रकार से जिम्मेदारियां और बढ़ा देता है। तो मेरी जिम्मेदारियां बढ़ गई हैं अब जब, तो फिर आप भरोसा कीजिए, पूरी जिम्मेदारियों को अच्छे से निभाऊंगा भी, और जितने लोग भी बैच लिए हुए हैं उन सभी को बेस्ट से बेस्ट कंटेंट देना मेरी प्रथम प्राथमिकता रहेगी। आपको मिलता रहेगा कंटेंट, कंटेंट में कमी नहीं आएगी। जो लोग की भी अगर कोई भी शिकायत हो तो आप व्हाट्सएप कीजिए, अगर आपको कहीं से भी कोई सा भी डाउट है तो तुरंत आपका सॉल्यूशन किया जाएगा, ठीक है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से सभी लोग का इतना ज़्यादा विश्वास अपना दिखाने के लिए।
हाल ही में आईएएफ ने यानी इंडियन एयरफोर्स ने किस बहुराष्ट्रीय अभ्यास को अगले वर्ष तक बढ़ाने का निर्णय लिया है? तो देखिए इंडियन एयरफोर्स एक्चुअली में ना तरंग शक्ति अभ्यास करने वाली थी, इसके बारे में शायद मैंने पहले बताया भी था कुछ महीनों पहले। तो तरंग शक्ति करने वाली थी, लेकिन क्या हुआ ना कि बहुत सारे देश जो इसमें शामिल होने वाले थे, तो उन्होंने कहा कि साहब अभी हमारा ना तो थोड़ा बिजी शेड्यूल चल रहा है, आप इसको थोड़ा आगे शिफ्ट करो वरना हम लोग आ नहीं पाएंगे। तो इंडिया ने कहा चलो ठीक है, जब आओगे ही नहीं तो फिर हम क्या अकेले अभ्यास करेंगे, ठीक है बढ़ा देते हैं। तो ये कहें कि चलो 2024 में हम इसको करते हैं आयोजित, तो 2024 में अब जाकर के तरंग शक्ति होगा। तो होस्ट कौन करेगा? भारत। और ये मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, यानी कि बहुत सारे देश इसमें शामिल हो रहे हैं। कौन कौन से? जैसे जो भारत के फ्रेंडली देश हैं, जैसे फ्रांस हुआ, यूएसए हुआ, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया हुआ, ठीक है, और ये संयुक्त राज्य क्या है, दो दो बार हो गया है, चलिए संयुक्त राज्य अमेरिका हुआ, जापान हुआ, ये सभी जो है ये शामिल होंगे इनकी वायुसेनाएं, क्योंकि ये वायुसेना अभ्यास है, ठीक है। तो 2024 के मध्य में होगा ये। अब बात करते हैं हम लोग कुछ और सैन्य अभ्यास की। देखो रिवीजन पॉइंट आपको बहुत सारा मिलेगा, आपको बस सब्सक्राइब करना है, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपना टारगेट मत भूलो। टारगेट क्या है? 3 सितंबर तक हम लोग के 20,000 व्यू होने लगे। मैं बार बार आपको याद दिलाऊंगा, टारगेट हम लोग को अचीव करना है, हम लोग को कोशिश पूरा करनी है, भरपूर करनी है। वहां तक नहीं पहुंच पाओगे तो उसके आसपास तो पहुंचोगे, वो भी बहुत है, ठीक है ना। लेकिन आप टारगेट तो सेट करो, उस प्रकार से लगो तो आप लोग शेयर तो करो। चलो तो सैन्य अभ्यास यहाँ पर कुछ है और उनके मध्य हैं, इनको देख लेते हैं। स्क्रीनशॉट लेने वाले स्क्रीनशॉट ले लो, हम लोग शुरू करते हैं। अभी जायद तलवार हुआ था, आपको याद हो, भारत और यूएई के बीच में दुबई में। मालाबार अभ्यास जो है ये क्वाड मेंबर जो मैंने आपको बताया ऑस्ट्रेलिया में हुआ। तालिस्मान सेबर ये अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ। नॉर्थ इंटरेक्शन ये रूस और चाइना के बीच में हुआ, इंपॉर्टेंट है। एमपीएक्स, एमपीएक्स जो है दोस्तों देखो ये ये क्या है ना, पेट्रोलिंग एक्सरसाइज है। तो पेट्रोलिंग एक्सरसाइज आपको कई देशों के साथ मिलेगा, तो उसको लेकर के परेशान मत होना, वो बेसिकली एक पेट्रोलिंग के लिए किया जाता है। सुरक्षा बांध जो है ये चीन, रूस और ईरान ने किया। साल्वेक्स ये भारत और अमेरिका के बीच में हुआ। जिमेक्स, जिमेक्स मतलब जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज, तो ये भारत और जापान के बीच में हुआ। अभ्यास रणविजय ये भारतीय वायुसेना ने खुद ही किया, प्रयागराज में किया, याद रखना प्रयागराज में किया है, पूछा जाएगा। आग्नेयास्त्र वन ये भारतीय सेना ने खुद ही किया, ये पूर्वी लद्दाख में किया। इसके अलावा खान क्वेस्ट ये बहुराष्ट्रीय यानी मल्टीनेशनल था, मंगोलिया में हुआ। ये चीजें आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में एलआईसी का नया प्रबंध निदेशक किसे बनाया गया? देखो एलआईसी यानी कि life insurance corporation of India limited, इसके प्रबंध निदेशक कौन बनाए गए हैं? इसके प्रबंध निदेशक बनाए गए आर दोरई स्वामी। देखो चार होते हैं इसके प्रबंध निदेशक और एक होते हैं इसके अध्यक्ष, ठीक है ना। तो एलआईसी जो है ना, इसके एक अध्यक्ष कौन है? सिद्धार्थ मोहंती हैं, आपको बताया था अभी कुछ महीनों पहले, वो नियुक्त किए गए, ठीक है। चार इसके प्रबंध निदेशक हैं, तो ये कौन से वाले हैं या फिर बाकी के तीन कौन से हैं? तो देखिएगा आईपीए मिनी, एम जगन्नाथ, तबलेश पांडे और सतपाल भानु, ये सभी तो अभी वर्तमान में हैं।
लेकिन 31 अगस्त के बाद या कहें कि 1 सितंबर से आ जाएंगे आर दोराई स्वामी, यानी ये बन जाएंगे चौथे प्रबंध निदेशक। किसकी जगह पर आएंगे? आईपी मिनी की जगह पर आएंगे, बाकी तीन रहेंगे। यहां पर बिल्कुल सीरियल वाइज लिखा गया है, जो यहां पर लास्ट में नाम दिखे जान लेना कि वो लास्ट में जुड़ा है। तो इनसे पहले सतपाल भानु अभी जुड़े थे, अभी अब आर दुरई स्वामी जुड़ गए हैं। तो चार प्रबंध निदेशक हुए। अध्यक्ष कौन? अध्यक्ष कौन है? कौन? ये है सिद्धार्थ मोहंती। मुंबई में हेडक्वार्टर है। 1956 में 250 से ज्यादा इंश्योरेंस कंपनियों को मर्ज करके एलआईसी की स्थापना हुई। 2022 में इसका आया था आईपीओ, और मैंने आपको बताया था कि आईपीओ आने के बाद ये इंडिया की सबसे बड़ी पब्लिक लिस्टेड कंपनी बन गई थी भारत सरकार की, ठीक है। और इसके साथ ही हालांकि अब इसकी वैल्यूएशन काफी कम हुई बीच में, लेकिन आईपीओ में सबसे बड़ा आईपीओ लाने का रिकॉर्ड इसी के नाम है अभी तक। बाईस हजार करोड़ से ज्यादा का आईपीओ इसने लाया हुआ था, ठीक है, एलआईसी ने, life insurance corporation of India limited. अगला, हाल ही में किसने जॉर्डन के अम्मान में पुरुषों के इकसठ किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ल्ड में अंडर ट्वेंटी विश्व चैंपियनशिप जीता? तो इसको जीत लिया है दोस्तों मोहित कुमार ने। मोहित कुमार जो है इकसठ किलोग्राम वर्ग में इन्होंने लड़ा, जीता, और ये आयोजन हुआ था जॉर्डन में। जॉर्डन में ये चैंपियनशिप हुआ था फ्री स्टाइल वर्ल्ड में, तो अंडर ट्वेंटी में ये चैंपियन बने हैं। अच्छा, चैंपियन बनने वाले ये चौथे भारतीय बन गए हैं। इनसे पहले तीन भारतीय और जो हैं वो इस इवेंट में चैंपियन बन चुके हैं। जैसे 2001 में पलविंदर चीमा और रमेश कुमार बने थे, और 2019 में दीपक पूनिया जो है ये चैंपियनशिप का खिताब जीत चुके हैं। अभी ये जॉर्डन के अम्मान में आयोजित किया गया और मोहित कुमार भी चैंपियन बन गए। क्लियर है ना? अगला, हाल ही में किस संगठन के पूर्व प्रमुख वी एस अरुणाचलम, इनका निधन हो गया है। वी एस अरुणाचलम आपने नाम जरूर सुना होगा, मुझे पता है कि मतलब जानते तो नहीं होगे, लेकिन नाम जरूर एक आध बार कभी न कभी सुना जरूर होगा आपने। वी एस अरुणाचलम जो है ये डीआरडीओ के पूर्व प्रमुख थे और इनका निधन हो गया है अभी। डीआरडीओ के प्रमुख थे, सतासी वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ। ये पद्म भूषण पद्म विभूषण थे, यानी पद्म भूषण और पद्म विभूषण से ये सम्मानित हो चुके थे। इसके अलावा शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार मिला, जो आपको जानते हो आपको कि ये साइंटिस्ट को मिलता है, मतलब विज्ञान के क्षेत्र में मिलता है। तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार उन्नीस सौ अस्सी में पाए थे, तो उन्नीस सौ पचासी में पद्म भूषण से सम्मानित किए गए थे और उन्नीस सौ नब्बे में पद्म विभूषण से सम्मानित किए गए थे ये। तो डीआरडीओ के प्रमुख थे, पूर्व प्रमुख वी एस अरुणाचलम, इनका निधन हो गया है। अग्नि मिसाइल हो, पृथ्वी हो, आकाश मिसाइल हो, नाग मिसाइल हो या फिर लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हो, इन सबको बनाने में, डिजाइन करने में इनका अहम योगदान रहा था, ठीक है। और रक्षा मंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार भी रहे ये उन्नीस सौ बयासी से उन्नीस सौ बानवे तक, दस साल तक। तो आप समझ सकते हो कितनी बड़ी पर्सनालिटी थी ये, ठीक है। चलिए, तो ये तो थे दोस्तों टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन आज के दिन से। आई होप आपको आई होगी वीडियो पसंद। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और हमें भी बताइएगा कि कैसी लगी है।
और हाँ, सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अगर आप देखते हो वीडियो रोजाना तो सब्सक्राइब जरूर करके रखो, जिससे नोटिफिकेशन मिले आपको। डेली पांच बजे सुबह में आ जाया करो, वहां से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर बात करेंगे हम लोग लास्ट डे के क्वेश्चंस की। कल मैंने आपसे पूछा था कि गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पर कौन राजपथ पर झंडा फहराते हैं? तो राजपथ पर दोस्तों राष्ट्रपति फहराते हैं गणतंत्र दिवस पर, और स्वतंत्रता दिवस पर प्रधानमंत्री जो है लाल किले से, लाल किले से क्या करते हैं, ध्वजारोहण करते हैं स्वतंत्रता दिवस पर, ठीक है ना, प्रधानमंत्री। पशु संरक्षण के लिए ए हेल्प कार्यक्रम शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो पहला राज्य है उत्तराखंड, अभी रिसेंटली गुजरात में भी किया गया है। आज आपको क्या बताना है? आज आपको बताना है भारत में सबसे ज्यादा खारी पानी की झील कौन सी है? सबसे ज्यादा खारी झील कौन सी है? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने लोगों को शौर्य चक्र प्रदान करने की घोषणा की है? कल मैंने आपको इसके सबके बारे में अच्छे से बताया था, तो अगर आपको याद हो तो आप लोग जो है कमेंट करके जरूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। क्लास कैसी लगी आप जरूर बताया कीजिए, आपके एक एक कमेंट में पढ़ता हूँ और उनसे हमें काफी ज्यादा मोटिवेशन भी मिलता है। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।